Hello and welcome back to my channel Learner and Informer, this is Pronoy. तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, मेरा जो NHPC का एक JE का सिलेबस का वीडियो बनाया था, उस वीडियो में बोले थे कि एक सीरीज लेके आएंगे जिसमें NHPC, PGCIL और इंडिया का कोई भी JE, JE exam के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो पार्ट वन अपलोड हो चुका है, अभी तक अगर आप लोग नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं। ये तो डबल ई MCQ एक मेरा प्लेलिस्ट है, उसमें भी जाके आप लोग चेक कर सकते हैं। और एक पार्ट, पहला पार्ट अपलोड हो चुका है, यह है दूसरा, और पिछला जितना भी पार्ट है सात आठ पार्ट आपका DFCCIL का है, तो सात आठ पार्ट जितना भी है वो पार्ट भी आप लोग देख सकते हैं, सेम है, अलग कोई नहीं है, ठीक है। तो अभी तक अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए एंड दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन में देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है short pitch coil are deliberately used in an alternator because. Short pitch coil किस लिए यूज किया जाता है ऑल्टरनेट ऑल्टरनेटर में? तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन है, चार ऑप्शन, इसमें से आंसर होगा ऑल ऑफ the above. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट एक बात है, शॉर्ट पिच कॉइल क्यों यूज किया जाता है? मेनली तो जो ईडी करंट एंड हिस्टेरिसिस जो लॉस होता है वो रिड्यूस हो जाता है, और अगर eddy current and hysteresis loss reduce हो जाएगा तो अगर रिड्यूस होने से क्या होगा, आपका एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाएगा। तो ये ये तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये है ऑप्शन नंबर सी में, लेकिन आंसर होगा आपका ऑल ऑफ the above. जो अलग जो ऑप्शन है, they improve the wave form of the generated EMF, ये भी होता है, और they save copper of end connection, जो एंड कनेक्शन का जो कॉपर होता है वो भी सेव कर सेव करता है अगर शॉर्ट पिच कॉइल यूज किया जाता है। Clear. So next call next question देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a light bulb is rated for 60 watt to 240 volt, find the resistance of the bulb. ये इजी क्वेश्चन है, देखिए ये DFCCIL में आया था। क्या बोला है यहाँ पर, रेजिस्टेंस पूछा है आपको, वोल्टेज बोल दिया है, वोल्टेज है आपका 240 वोल्ट, पावर आपको बोल दिया है, पावर है आपका 60 वाट एंड पूछा है आर। तो पता है आप लोगों को, I hope formula क्या होता है, P equals to V square upon R. तो आर का वैल्यू पूछा है तो आर इक्वल्स टू क्या होगा, we square मतलब 240 into two forty divided by two forty into two forty divided by sixty. तो 60 से क्रॉस करेंगे तो 4 equals to nine six zero ohm, option number D इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर I hope. ये फार्मूला ये फार्मूला से भी जो पार्ट वन में एक वीडियो है वहाँ पर भी हम बोले थे ऐसे, जो इंस्टेंटेनियस पावर निकालने के लिए बोला था, P equals to V I, I के जगह क्या लिख सकते हैं हम लोग, V upon R, then V square upon R, यहाँ से आता है ये formula. Clear. So next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है if the sag of a transmission line increase then tension क्या होगा। ये देखिए, ये है आपका पीजीसीआईएल शायद एस आर वन का जो क्वेश्चन आया था उसमें ये क्वेश्चन आया था। तो यहाँ पर पूछा क्या है, पूछा यहाँ पर अगर सैग अगर इंक्रीज हो जाता है तो टेंशन क्या होता है। तो टेंशन कैसे आप लोग पता चलेगा, डिक्रीज होता है, इंक्रीज होता है, या सेम रहता है, या कांस्टेंट रहता है, या नन ऑफ the above. तो I hope आप लोग को सैग का जो फॉर्मूला होता है वो पता है, S equals to W L square upon eight T. तो यहाँ पर क्या पूछा है, टी है आपका टेंशन, एस है आपका सैग, ठीक है। तो एस एस आपका क्या है, सैग। तो एस यहाँ पर बोल रहे हैं इंक्रीज हो जा रहा है, अगर आपका सैग इंक्रीज हो जाएगा तो टेंशन आपका डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि S is inversely proportional to one upon T. मतलब आपका टेंशन मतलब क्या, सैग के साथ टेंशन का जो रिलेशन है वो क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। इसीलिए अगर एक इंक्रीज हो जाता है तो दूसरा डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। अगर सैग अगर आपका यहाँ पर बोला हुआ रहता कि सैग डिक्रीज हो जा रहा है तो टेंशन क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। ओके, सो क्लियर। मतलब सैग क्या है, सैग I hope आप लोगों को पता है। अगर पिक्चर देखेंगे आप लोग तो नॉर्मली अगर देखिए कैसे होता है, कोई ट्रांसमिशन लाइन रहता है, ट्रांसमिशन लाइन में ऐसे दो पोल अगर रहेगा, ऐसे दो पोल रहता है, ठीक है। ये जो आपका वायर जाता है ये ऐसे झुक जाता है, इसी को सैग कहा जाता है, ठीक है। अगर यहाँ पर टेंशन इंक्रीज हो जाएगा तो ये आपका फिगर कैसे होगा, ये जो टेंशन अगर इंक्रीज हो जाएगा तो ऐसे थोड़ा टेंशन इंक्रीज हो गया तो मेरा क्या सैग डिक्रीज हो गया, सैग को डिक्रीज करके क्या हो गया, ऐसे हो गया फिगर। तो टेंशन मेरा अगर इंक्रीज हो जाएगा तो मेरा सैग डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये था छोटा सा कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एक डीसी जनरेटर का, वो एक डायग्राम है, पहले डायग्राम देखेंगे उसके बाद क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो डायग्राम देखिए बोर्ड में है, एक डीसी क्या है, सांड जनरेटर का डायग्राम है। तो क्या पूछा है यहाँ पर देखिए, a given shunt generator deliver 430 ampere, deliver कितना कर रहा है, आईएल मतलब लोड में कितना, लोड करंट कितना है, 430 एम्पियर बोला है, ठीक है। एट 240 वोल्ट, वोल्टेज कितना है 240, and the resistance of the shunt field, मतलब सांड फील्ड, फील्ड रेजिस्टेंस जो है, सांड फील्ड रेजिस्टेंस कितना है, सिक्सटी ओहम, एंड ये जो देखिए सांड फील्ड रेजिस्टेंस कितना है sixty ohm, and armature R zero point zero two ohm. Armature resistance मतलब आर ए, आर्मेचर रेजिस्टेंस है आपका zero point zero two ohm. So respectively calculate the armature voltage drop. तो आर्मेचर में, आर्मेचर में कितना वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है वो आपको पूछा है। तो आर्मेचर में अगर वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है कितना हो रहा है, V equals to armature current is equal into armature resistance. तो यहाँ पर डेटा क्या क्या है देखिए, यहाँ पर तो फील्ड रेजिस्टेंस दिया है, फील्ड रेजिस्टेंस मतलब R S H, R S H का वैल्यू यहाँ पर है सिक्सटी ओहम, एंड ये जो आर ए आर्मेचर करंट का वैल्यू है यहाँ पर zero point zero two ohm, ठीक है। ये दोनों आपको वैल्यू दिया है, मतलब आर्मेचर रेजिस्टेंस का वैल्यू यहाँ पर है लेकिन आर्मेचर करंट का वैल्यू नहीं है। तो आर्मेचर करंट का वैल्यू कहाँ से हम लोग निकालेंगे, तो देखिए इसमें देखिए जो डीसी शंट जनरेटर में क्या होता है, देखिए आर्मेचर करंट निकल रहा है उसका बाद डिवाइड हो जा रहा है बोथ पार्ट में, मतलब आर्मेचर करंट इक्वल्स टू क्या हो सकता है, I S H shunt current plus load current. तो मेरा I S H कितना है, शंट करंट पता है हमको, शंट करंट पता नहीं है, तो क्या करेंगे हम लोग, shunt current I equals to क्या होगा, V S H divided by V S H divided by R S H, shunt resistance plus load current हम लोग को पता है, लोड करंट है 430 एम्पियर, ठीक है। तो वी एस एच कितना है, शंट वोल्टेज यहाँ पर दिया है 240 एंड शंट रेजिस्टेंस है यहाँ पर 60 प्लस 430। तो इसको अगर कैलकुलेशन करेंगे तो क्या होगा, 61 ज़ा 60, 64 ज़ा 240 एंड 430 से 4 ऐड करेंगे तो मेरा आएगा 434 क्या एम्पियर। तो आ गया मेरा armature current 434 ampere into armature current कितना है, आर्मेचर रेजिस्टेंस है 0.02। इसको अगर कैलकुलेशन करेंगे तो लगभग मेरा 8.48 ऐसा कुछ आंसर आएगा। तो वोल्टेज मेरा कितना होगा 8.48 वोल्ट। तो यहाँ पर जितना भी ऑप्शन है उसमें से ऑप्शन हो रहा है ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर। ये DFCCIL में जो एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल electrical का फिलहाल एग्जाम हुआ है 30 सितंबर का, उसमें आया था, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आया था, इजी इजी। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन बोला है, क्वेश्चन है आपका when a transformer is used to decrease the voltage on the secondary winding. Transformer में तो दो वाइंडिंग रहता है, एक रहता है प्राइमरी एंड एक रहता है सेकेंडरी। तो सेकेंडरी वाइंडिंग में क्या बोला है, decrease the voltage on the secondary winding with respect to the primary, it is called. अगर सेकेंडरी में, सेकेंडरी वाइंडिंग में अगर हम लोग वोल्टेज को डिक्रीज करेंगे तो उसको कौन सा ट्रांसफार्मर कहा जाता है, with respect to primary, with respect to primary. तो सेकेंडरी में अगर वोल्टेज डिक्रीज करेंगे मतलब करंट मेरा ज़्यादा रहेगा, और प्राइमरी में उल्टा रहेगा, वोल्टेज ज़्यादा रहेगा तो करंट कम रहेगा। मतलब प्राइमरी में क्या था, विद रेस्पेक्ट टू प्राइमरी यहाँ पर क्वेश्चन में बोल चुका है, तो प्राइमरी में क्या था, वोल्टेज मेरा ज़्यादा था, वोल्टेज ज़्यादा था और सेकेंडरी में मेरा वोल्टेज कम हो गया। मतलब क्या हुआ, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, जितना भी वोल्टेज था उसको हम रिड्यूस कर दिए, मतलब ये कौन सा ट्रांसफार्मर हो गया, step down transformer. Option number B इसका आंसर हो गया। वोल्टेज कम मतलब क्या, करंट ज़्यादा, वोल्टेज ज़्यादा मतलब क्या, करंट कम। क्लियर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a commutator in a DC generator is used to. DC generator में कम्यूटेटर किस लिए यूज किया जाता है, convert AC to DC. AC current को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं कम्यूटेटर डीसी जनरेटर में। और डीसी मोटर अगर होगा तो क्या होगा, डीसी टू एसी, डीसी से एसी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं डीसी मोटर में कम्यूटेटर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, which of the following is not an application of shunt motor. इसमें से कौन सा शंट मोटर का एप्लीकेशन नहीं है। ऑप्शन क्या है, for driving constant speed, line shafting lathe, machine tools, electric locomotive, centrifugal pumps. इसमें से इतना जो ऑप्शन दिया है इतना इजी है, कोई भी देख के बता देगा। अगर DC series motor, DC shunt motor अगर कोई लर्न किया है या तो स्टडी किया है तो, क्योंकि देखिए इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव में हम लोग को पता है कि डीसी सीरीज मोटर ही यूज किया जाता है फॉर ट्रैक्शन। सो ट्रैक्शन के लिए हम लोग यूज करते हैं इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव में क्या, डीसी सीरीज मोटर। तो यहाँ पर पूछा है कौन सा शंट मोटर का नहीं है, तो ये जो electric locomotive option number C आपका आंसर होगा, क्योंकि ऑप्शन नंबर सी जो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव के लिए तो हम लोग यूज करते हैं डीसी सीरीज मोटर, लेकिन बाकी जो ऑप्शन है वो हम लोग यूज करते हैं डीसी शंट मोटर में। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, electric power for illumination in locomotive is provided by. जो लोकोमोटिव रहता है मतलब जो रेलवे का जो इंजन रहता है, जो लोकोमोटिव में जो इल्यूमिनेशन के लिए जो पावर मिलता है वो कहाँ से मिलता है? ये नॉर्मल एक क्वेश्चन है, लेकिन कोई कोई स्टूडेंट कंफ्यूज हो सकता है, क्योंकि देखिए नॉर्मली जो यहाँ पर ऑप्शन है main steam engine, small turbo generator, battery and solar cell. So question तो पता है, electric power for illumination in locomotive is provided by. So जो इल्यूमिनेशन होता है इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव में वो कहाँ से मिलता है लोकोमोटिव के अंदर? देखिए नॉर्मली जो एक लोकोमोटिव होता है, एक नॉर्मली एक लोकोमोटिव होता है, वो लोकोमोटिव का जो पावर मिलता है कहाँ से मिलता है? जो ओवरहेड रहता है, जो ओवरहेड में जो पेंटोग्राफ कनेक्टेड रहता है उसमें से मिलता है। लेकिन ये मिलता है तो कहाँ से? पेंटोग्राफ से। पता है आप लोग को पेंटोग्राफ कनेक्टेड रहता है, वहाँ से पावर जनरेट होता है, फिर जो मैकेनिज्म है, ठीक है। सो लेकिन यहाँ पर लोकोमोटिव के अंदर अगर इल्यूमिनेशन का मतलब लाइट, फैन फैन सभी तो जरूरत है, उसको चलाने के लिए क्या यूज़ किया जाता है? Small turbo generator. Option number B इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है the most important factor with respect to lighting quality. जो लाइटिंग क्वालिटी होता है, हम बोले थे यूटिलाइजेशन एंड electrical एनर्जी भी पढ़ने का जरूरत है, इसलिए ये सब यूटिलाइजेशन यूईई का क्वेश्चन है एंड ये electrical ट्रैक्शन सिस्टम का क्वेश्चन है। पावर प्लांट का क्वेश्चन अभी तक फिलहाल नहीं लाया है, नेक्स्ट वीडियो में हम जरूर लाएंगे, ठीक है। So the most important factor with respect to lighting quality is, lighting quality में सबसे अच्छा इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या होना चाहिए? ऑप्शन है colour, glare, illumination, uniform lighting. तो यहाँ पर होगा ग्लेयर, मतलब अगर आपका जो लाइट है बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस, बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट रहेगा, आपका जो पेज रहेगा, अगर, अगर आप ड्राइंग कर रहे हैं मानिए, या तो आप स्टडी कर रहे हैं, वहाँ पर अगर वाइट लाइट ज़्यादा पड़ेगा, आपका ग्लेयर आपका ज़्यादा होगा, आँख में आँख में लग रहा है बहुत ज़्यादा, तो, तो पढ़ने में दिक्कत होगा ना। तो इसलिए ग्लेयर जो क्वालिटी, ग्लेयर का जो क्वालिटी होता है वो अच्छा रहना जरूरत है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है power factor of power factor of fluorescent lamp is about. जो फ्लोरोसेंट लैंप मतलब जो ट्यूब लाइट हम लोग नॉर्मली जो लैंग्वेज में यूज करते हैं ट्यूब लाइट, ट्यूब लाइट में जो पावर फैक्टर कितना होता है? तो देखिए यहाँ पर आंसर है, ऑप्शन है zero, zero point five lead, unity and zero point five lag. Zero तो नहीं हो सकता कभी भी, लीड भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर इंडक्टिव लोड है। Inductive load as a inductive load क्या यूज करते हैं हम लोग? बैलेस्ट। बैलेस्ट मीन बैलेस्ट हम लोग यूज करते हैं फ्लोरोसेंट ट्यूब में। बैलेस्ट मीन्स I hope आप लोग देखे हैं, ये जो ट्यूबलाइट का फ्रेम रहता है, ट्यूबलाइट नहीं, ट्यूबलाइट का जो फ्रेम रहता है, फ्रेम में यहाँ पर एक बैलेस्ट बैठाया हुआ रहता है, इसको कहा जाता है चोक, चोक भी कहा जाता है। तो ये जो चोक है, ये चोक आपका है इंडक्टिव लोड, ठीक है। तो इंडक्टिव लोड कभी भी लीड नहीं होगा, लैग ही होता है, ठीक है। तो लीड नहीं होगा, तो option number A and B तो नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, यूनिटी नहीं होगा आपका। अगर जब पावर फैक्टर बहुत अच्छा होता है तब आपका यूनिटी होता है, लेकिन ये जो लैग फैक्टर इंडक्शन मोटर या तो इंडक्टिव लोड जहाँ जहाँ पर भी आप लोग यूज़ करेंगे तो वहाँ पर आपका क्या होगा, लैग होगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, जीरो पॉइंट फाइव लैग। तो जीरो पॉइंट फाइव या तो जीरो पॉइंट सिक्स हो सकता है, कोई भी ऑप्शन दे सकता है। यहाँ पर देखिए जो बैलेस्ट है, बैलेस्ट का काम क्या है, देखिए हम लोग को तो पता चल रहा है कि लैग हो रहा है, तो लैग में तो हम लोग का नुकसान ही है, तभी भी हम लोग क्यों यूज़ करते हैं। अभी तो फिलहाल आगे इलेक्ट्रॉनिक्स Electronics tube light, fluorescent lamp, या तो अभी तो फिलहाल चल रहा है एलईडी का, लेकिन कहीं पर भी ज़रूरत तो ये वाला पड़ता है ना, तो इसीलिए तो पहले पहले हम लोग जब यूज़ क्यों करते हैं चोक को, क्योंकि इंडक्टिव लोड पता है हम लोग को, तभी भी इंडक्टिव लोड हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि जो ट्यूबलाइट रहता है उसके अंदर क्या रहता है, गैस रहता है। तो गैस को आयोनाइज्ड होने में, मतलब जब जलता है लाइट, आयोनाइज्ड होने में हाई वोल्टेज का जरूरत है। तो हाई वोल्टेज देगा तब स्पार्क होगा, उसका बाद ही आयोनाइज्ड होगा। तो इसीलिए ये जो चोक क्या प्रोड्यूस करता है, हाई वोल्टेज प्रोड्यूस करता है। क्लियर I hope ये जो कॉन्सेप्ट है छो, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है ना इंटरव्यू में भी पूछता है, ठीक है। तो आप लोग आराम से ये जो कॉन्सेप्ट है जो हम बोले हैं, अगर याद नहीं रहेगा तो आप लोग लिख सकते हैं। क्लियर। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये तो हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है एज पर आई रूल्स, हम बोले थे एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग जो रूल्स होता है वो भी इंपॉर्टेंट है। As per I rules the minimum allowable variation between declared and actual voltage at consumer permissible suitable. So Indian electricity rule के मुताबिक एक डिक्लेयर्ड एंड एक्चुअल वोल्टेज के अंदर जो कंज्यूमर प्रीमिसेस कितना होना चाहिए, option number C plus minus three percent होना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप लोग याद रखिए, ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है, डायरेक्ट आप लोग याद रखिए, क्वेश्चन देखिए याद रखिए, दो चार बार प्रैक्टिस कीजिएगा हो जाएगा। क्लियर। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है maximum temperature limit for class F insulation is. देखिए बहुत सारा इंसुलेशन होता है, तो इंसुलेशन यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है क्लास एफ जो इंसुलेशन होता है उसका मैक्सिमम टेम्परेचर लिमिट कितना होता है, तो यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बाकी एक चार्ट रहता है Y A E B H C F, ये छः सात रहता है, तो छः सात का जितना भी टेम्परेचर है वो हम एक शॉर्ट्स लाएंगे, उसमें आप लोग वो, वो जो टेबल है हम बता देंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन आज मिक्स्ड था, कंट्रोल का क्वेश्चन नहीं था, हर दिन कंट्रोल का क्वेश्चन करना जरूरत है, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, if running winding of a single phase induction motor is short circuit. देखिए सिंगल फेस इंडक्शन मोटर जो होता है उसमें दो वाइंडिंग रहता है, क्या क्या वाइंडिंग क्या रहता है, एक होता है आपका रनिंग वाइंडिंग एंड एक होता है आपका स्टार्टिंग वाइंडिंग। तो रनिंग वाइंडिंग को क्या कहा जाता है, रनिंग वाइंडिंग को कहा जाता है मेन वाइंडिंग को क्या बोला हम, रनिंग वाइंडिंग। और जो स्टार्टिंग वाइंडिंग है उसको क्या कहा जाता है, ऑक्सिलरी वाइंडिंग। तो क्या बोले हम यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला है, if running winding of a single phase induction motor is short circuit. ये जो रनिंग वाइंडिंग है मतलब ये मेन वाइंडिंग को अगर शॉर्ट सर्किट कर देंगे तो क्या होगा, ऑप्शन है run slower, spark at light load, draw excessive current and overheat and none of this. तो इसका आंसर हो जाएगा रन स्लोअर। क्यों रन स्लोअर हो जाएगा, जो मेन वाइंडिंग का जो फेज डिफरेंस है, फेज जो डिफरेंस रहता है, मानिए ऐसे अगर फेज डिफरेंस रहेगा वो यहाँ पर तो कुछ थीटा का वैल्यू रहता है ना, तो ये फेज डिफरेंस आपका क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है। अगर मानिए ये थीटा थर्टी डिग्री है तो ये कम होके ऐसे एक्सपेक्टेड पकड़ लीजिए ट्वेंटी डिग्री हो गया। तो जो एग्जैक्ट वैल्यू हम नहीं बता रहे, जस्ट समझाने के लिए, ठीक है। तो आपका जो फेज डिफरेंस रहता है मेन वाइंडिंग के बीच जो फेज डिफरेंस रहता है, वो फेज डिफरेंस रिड्यूस होने के कारण क्या होता है, जो अगर शॉर्ट सर्किट कर देंगे तो ये जो मोटर है स्लो हो जाएगा, ठीक है। तो ये था एक छोटा सा कॉन्सेप्ट एंड ये छोटा सा एक वीडियो था, इंपॉर्टेंट वीडियो था। तो आप लोग ज़रूर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर कुछ सीखने को मिला है अभी तक तो आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए एंड दोस्तों के साथ ज़रूर आप लोग शेयर कर दीजिए, ठीक है। और एक चीज़, ये तो कंटिन्यू चलते रहेगा। NHPC का एक्सपेक्टेड एग्जाम हो सकता है नवंबर में, देखिए एग्जाम से तो पहले ट्वेंटी डेज पहले तो एडमिट मेल ऐसा तो कुछ आ जाएगा, ठीक है। ऑफिशियल अगर आ जाएगा तो मेरा चैनल में वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। और ये तो कंटिन्यू चलता रहेगा, ठीक है। तो अगर आप लोग, मेरा एक दूसरा चैनल है Learn with pronoy, उसको भी जाके नहीं सब्सक्राइब किए तो जाके आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ठीक है। और ये जो वीडियो अगर अच्छा लगा, कुछ सीखने को मिला तो ज़रूर आप लोग दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए एंड हेल्प भी कीजिए, ठीक है। तो आज तक के लिए इतना ही, thank you and good bye.